अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं phoneworld और मैं हूं मीना शाह। आज मैं कंपैरिजन करूंगी, इतना तो आपको आइडिया हो ही गया होगा। एक है मेरे पास infinix note 7 जो कि बिल्कुल रिसेंटली लॉन्च हुई है और मेरे पास जो वेरिएंट है infinix note 7 का ये six G B and one twenty eight G B वाला वेरिएंट है। इसकी जो प्राइस है वो है twenty eight thousand nine hundred ninety nine और जो दूसरा फ़ोन है मेरे पास वो है Vivo S1 Pro और इस फ़ोन को भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है पाकिस्तानी मार्केट में एंड इसके साथ इसके भी बहुत अच्छे स्पेक्स हैं एंड अच्छे हाईलाइट फीचर्स हैं जो कि अक्सर हम लोग आपको अपनी वीडियोज़ पर भी दिखा चुके हैं, डिफरेंट कंपेरिजन्स के साथ हम लोग दिखा चुके हैं। तो आज हम इन दोनों फ़ोन का Comparison करेंगे। इसकी जो प्राइस है वो है forty three thousand nine hundred ninety nine। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन बहुत सारी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इन दोनों फ़ोन्स में सिमिलर हैं, तो इसलिए हमने सोचा कि इन दोनों का Comparison करें। तो पहले हम इसकी बिल्ड क्वालिटी की, इसका फिजिकल ओवरव्यू देंगे, तो स्टे ट्यून्ड। तो अगर आप इन दोनों फ़ोन्स की तरफ देखें तो सबसे पहले आपको इसका साइज़ में बहुत ज़्यादा जो है वो डिफरेंस मिलेगा। Infinix Note 7 जो है वो साइज़ में ज़्यादा ही बड़ी है, ऑलमोस्ट सेवन इंच इसका डिस्प्ले है। इसका जो डिस्प्ले साइज़ है वो है six point nine five inch का। और अगर मैं Vivo S1 Pro की बात करूँ तो इसका जो डिस्प्ले है वो है सिक्स पॉइंट थ्री एट इंच का। तो सबसे पहले तो जो मेन डिफरेंस आ गया वो इसकी साइज़ में आ गया है एंड इसके साथ इसका जो वेट है, क्योंकि वेट बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, कभी भी आप स्मार्टफोन यूज़ करें तो वन हैंड यूज़ में अगर आपको आपके लिए इजी है यूज़ करना तो सबसे ज़्यादा अच्छी वो बात होती है, क्योंकि जब डिवाइसेस ज़्यादा बड़ी होती हैं तो लोगों के जहन में सबसे पहले ये क्वेश्चन आता है कि क्या ये ईजी होगी कैरी करने में। इसका जो वेट है Infinix Note 7 का वो है दो सौ छह ग्राम और अगर मैं Vivo S1 Pro की बात करूँ तो इसका जो वेट है वो है वन एटी सिक्स ग्राम। बाकी अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो अगर आप Infinix Note 7 के बैक पैनल की तरफ देखें तो प्लास्टिक का बैक पैनल दिया गया है, ग्लॉसी जो है वो इसमें आपको ग्लॉसी मिल रही है एंड मेन डिफरेंस आपको इसका जो है कैमरा सेटअप का भी मिलता है, ओरियो शेप में आपका मिलता है। इसमें आपको ए आई क्वाड कैमराज मिल रहे हैं, इसमें चार कैमराज आपको मिल रहे हैं, इसके साथ quad L E D flash light भी मिल रही है। एंड इसके साथ फ्रेम्स की अगर मैं बात करूं तो आपको यहाँ पर मिलता है राइट साइड पे इसका साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट। इसके साथ अगर मैं Vivo S1 Pro की तरफ देखूँ तो इसके अगर आप बैक पैनल की तरफ देखें तो ये है ग्लास बिल्ट, यानी कि आपको मिलता है बैक, इसका बैक पैनल ग्लास का। तो ग्लास के जो बैक पैनल्स होते हैं वो वैसे ही बहुत ही डेलिकेट से होते हैं, लाइक आपको बहुत ही ज़रूरी होता है कि उस पर आप कवर चढ़ाएं। ऑल्दो ग्लास बैक पैनल्स बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, मतलब पर्सनली मुझे बहुत पसंद है। वैसे मैं स्टार्ट में भूल के बताना, तो अगर मैंने नहीं बताया तो भी बता देती हूँ कि Vivo Vivo S1 Pro का जो वेरिएंट है मेरे पास ये eight G B RAM and one twenty eight G B internal storage के साथ है। तो ये आपको सिक्स जी बी ऑफ रैम मिल रहा है एंड ये आपको एट जी बी ऑफ रैम मिल रहा है।
तो अगर हम फ्रंट की तरफ देखें infinix note 7 के अगर आप डिस्प्ले की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको मिलता है I P S L C D and इसके साथ आपको मिलता है पंच होल डिस्प्ले। इसके बेजल्स की तरफ आप देखें तो बेजल्स अच्छे खासे कम हैं, डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है, तो बड़ा डिस्प्ले वैसे ही बहुत खूबसूरत लगता है Gaming के लिए एंड इसके साथ मूवीज़ वगैरह देखने के लिए। चिन की तरफ से थोड़े से ज़्यादा हैं एंड इसके साथ अगर मैं इसके कलर्स की बात करूं, डिस्प्ले के परफॉर्मेंस की बात करूं तो टच तो अच्छा है, सॉफ्ट सा है और इसके साथ कलर्स भी मज़े मज़े के हैं, यानी कि वाइब्रेंट से कलर हैं। एच डी प्लस डिस्प्ले आपको दिया गया है, तो एज सच वो एक टिंट सा ब्लू सा जो आपको नज़र आता है वैसा नहीं है, क्योंकि इसकी इंडोर की भी परफॉर्मेंस अच्छी है, इसकी आउटडोर की भी अच्छी है, क्योंकि सनलाइट में बहुत ज़्यादा ये चीज़ मैटर करती है कि आपका डिस्प्ले किस हद तक विजिबल है और आप ईजिली देख पा रहे हैं। लेकिन अगर मैं Vivo S1 Pro की बात करूं तो यहाँ पे बिल्कुल ही ज़्यादा बल्कि आपको डिफरेंस मिल रहा है। यहाँ पर आपको मिल रहा है, आपको सुपर एमोलेड मिल रहा है, तो सुपर एमोलेड लोग वैसे ही पसंद करते हैं। सुपर एमोलेड की वजह से इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको दिया गया है जो कि स्क्रीन के अंदर है, तो आप इजीली इसको अपनी डिवाइस को अनलॉक कर सकते हैं। अब इसका जो है वो मैं नहीं कर दिखा सकती आपको, ज़ाहिर है उसका साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है, इसका इन डिस्प्ले है, लेकिन इसका हम फेस अनलॉक चेक कर सकते हैं क्योंकि दोनों डिवाइसेस में मौजूद है। इसमें आपको मिल रहा है 1080p की रेजोल्यूशन, फुल एच डी डिस्प्ले दिया गया है, तो डिस्प्ले पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे डिफरेंस हमें मिल रहा है। ज़ाहिर है अब परफॉर्मेंस में फ़र्क तो होगा अब इसकी डिस्प्ले की परफॉर्मेंस में एंड infinix Note 7 के डिस्प्ले की परफॉर्मेंस में। Vivo S1 Pro का स्क्रीन टू बॉडी रेशो 83.4% है एंड Infinix Note 7 का जो स्क्रीन टू बॉडी रेशो है वो है 83.7%। तो ये इसका कुछ फिजिकल ओवरव्यू था। अब हम बात करते हैं इन दोनों फ़ोन्स के परफॉर्मेंस की, इसके ओएस की, इसके चिपसेट की। Infinix Note 7 में आपको मिलता है OS Android 10, XOS 6.0 and Vivo S1 Pro में आपको मिलता है OS Android 9, Funtouch 9.2 के साथ। और यहाँ पर चिपसेट जो कि बहुत ही ज़रूरी होती है किसी भी फ़ोन की परफॉर्मेंस के लिए, चिपसेट बहुत मैटर करती है। ज़ाहिर है Gaming भी उस पर डिपेंड करती है कि आपकी Gaming परफॉर्मेंस कैसी है, आपका कैमरा परफॉर्मेंस कैसी है। तो अगर मैं Infinix Note 7 की चिपसेट की बात करूँ तो इसमें आपको Gaming चिपसेट दी गई है जो कि Gaming खेलना चाहते हैं अच्छी हाई सेटिंग्स पे, लाइक PUBG and COD जिसका बहुत ट्रेंड चल रहा है आजकल। और PUBG जो जितने भी गेमर्स हैं उनको हाई सेटिंग पे ज़ाहिर है मज़ा ही आता होगा, क्योंकि बजट डिवाइसेस में आपको वो लो सेटिंग मिलती है। चिपसेट उस तरह जितना कम आपको बजट, जितनी कम आपको बजट में डिवाइस मिलेगी उतनी ही आपको कम चिपसेट मिलेगी। आ, लेकिन बजट डिवाइस भी अब जो है आपको अच्छी चिपसेट मिल रही है। और इन्फिनिक्स ने पता नहीं अब की बार कमाल किया है कि इसमें जो चिपसेट आपको दिया है वो है मीडियाटेक हेलियो जी सेवेंटी, तो यह है Gaming प्रोसेसर, तो आपकी इसमें Gaming एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होगा। इसकी हमने डिफरेंट वीडियोस भी बनाई हैं, अगर आप इसके जो है वो एक सेपरेट कोई वीडियो देखना चाहते हैं Gaming की तो वो भी हमारे चैनल पर मौजूद है, आप जाके देख सकते हैं।
तो इसकी Gaming परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी पसंद आई। पबजी बहुत ही स्मूथली जो है वो मैंने इसमें खेली, फ्रेम ड्रॉप्स मुझे नहीं मिले, ग्राफिक्स अच्छे थे, ग्राफिक्स साथ नहीं छोड़ रहे थे, तो वो एक मज़े की चीज़ हो गई। और हाई सेटिंग्स पे आप जो है वो पबजी इंजॉय कर सकते हैं। इसकी चिपसेट मैंने आपको बता दी मीडियाटेक हेलियो जी सेवेंटी। अगर आ, अगर मैं Vivo S1 Pro के आ, जो है Gaming परफॉर्मेंस की बात करूं तो सबसे पहले जो इसमें चिपसेट मिलता है वो Qualcomm Snapdragon 665 का चिपसेट मिलता है और इसके साथ इसमें जो जीपीयू है वो है एड्रीनो 610। तो अगर मैं इसकी Gaming की बात करूं तो इसमें भी Gaming एज सच मैं ये नहीं कह सकती कि इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी हुई और इसमें बिल्कुल अच्छी नहीं हुई, ऐसा नहीं है, क्योंकि Infinix Note 7 में आपको Gaming प्रोसेसर मिल रहा है तो Gaming स्मूथली और अच्छी सी खेली गई हाई सेटिंग्स पे। एंड इसके साथ अगर मैं इसकी बात करूं Vivo S1 Pro की, तो इसमें भी आप Gaming एवरेज थी, ऐसा नहीं था कि बहुत बुरी थी। तो Gaming में जो है वो बहुत ही माइनर सा डिफरेंस था, ऐसा नहीं था कि ये बहुत ज़्यादा अच्छा था और ये नहीं, लेकिन मैंने जो है Gaming इसमें किया है, दोनों कंपैरिजन किया है, थोड़ा सा मैंने कहा आपको आइडिया हो जाएगा कि ग्राफिक्स दोनों में आ, कैसे मिलते हैं, आपको डिफरेंस पता चल जाए और डिस्प्ले डिस्प्ले की परफॉर्मेंस भी आपको पता चल जाएगी ड्यूरिंग गेम। तो वो थोड़ा सा जो है क्लिप मैंने रिकॉर्ड किया है तो वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर कैमरा में आपको डिफरेंस मिलता है क्योंकि दोनों में ही आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल रहा है। Vivo S1 Pro में भी आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल रहा है, आपको चार कैमराज मिल रहे हैं, शेप में डिफरेंस आपको मिल रहा है यहाँ पर जो सेटअप है कैमरे का। एंड ए आई क्वाड कैमरा आपको Vivo S1 Pro में मिल रहा है एंड इसके साथ आपको Infinix Note 7 में भी क्वाड कैमरा सेटअप मिल रहा है। इसका जो मेन कैमरा लेंस है Infinix Note 7 का आपको 48 मेगापिक्सल मिल रहा है विद f1.8 aperture के साथ। एंड इसके साथ Vivo S1 Pro का भी आपको जो मेन कैमरा मिल रहा है वो 48 मेगापिक्सल विद f1.8 aperture के साथ। यहाँ पे अपर्चर भी सेम है, यहाँ पे जो है लेंस भी सेम है 48 मेगापिक्सल का, लेकिन यहाँ पे कुछ और डिफरेंसेस हैं। लाइक इसमें uh, आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया गया है Vivo S1 Pro में 8 megapixel ultra wide angle lens f2.2 aperture के साथ, और इसके साथ मैक्रो लेंस जो है वो भी इसमें मिल रहा है आपको two megapixel f two point four aperture के साथ। एंड इसके साथ Vivo S1 Pro में आपको एक और कैमरा लेंस मिल रहा है two megapixel f two point four aperture के साथ, जो कि है डेप्थ सेंसिंग के लिए। और अगर मैं Infinix Note 7 की बात करूं तो इसमें तो एक आपको मेन मिल गया है 48 मेगापिक्सल, लेकिन इसमें आपको एक मिलता है मैक्रो कैमरा जो कि है 2 मेगापिक्सल f2.4 aperture के साथ एंड डेप्थ सेंसिंग के लिए भी 2 मेगापिक्सल आपको मिल रहा है विद f2.4 aperture के साथ। लेकिन यहाँ पर अल्ट्रा वाइड लेंस आपको नहीं मिल रहा जो कि आपको Vivo S1 Pro में मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर आपको एक डेडिकेटेड जो है वीडियो कैमरा मिल रहा है फॉर लो लाइट, यानी कि फॉर लो लाइट फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी जो आप लोग करते हैं रात में। अक्सर हम लोग फोटोग्राफी के लिए तो हमारे पास लो लाइट्स आजकल सेंसर्स दिए जाते हैं या मूड दिए जाते हैं, नाइट मूड जैसे दिया जाता है, लेकिन इसमें आपको डेडिकेटेड वीडियो कैमरा दिया गया है कि आप रात में अच्छी वीडियोग्राफी कर सकें, तो वो आपको 2 मेगापिक्सल दिया गया है एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ। लेकिन सिर्फ जो सिक्स जी बी रैम वाला वेरिएंट है इसी में आपको मिल रहा है, लाइक इससे जो कम है फोर जी बी वाला उसमें आपको नहीं दिया गया। तो यहाँ पर हमें कैमरा में ये डिफरेंसेस मिलते हैं। बाकी कैमरा में ऑल्दो इतना मुझे डिफरेंस नहीं मिला, लेकिन आप लोग ज़्यादा अच्छा देख सकते हैं क्योंकि स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा तो आप लोगों को डिफरेंस साफ पता चल रहा होगा कि कौन से कैमरा के जो है वो पिक्चर्स अच्छी हैं, किसका कैमरा बहुत ज़्यादा इन्हांस है, कलर्स किसके उठ के अच्छे आ रहे हैं, कौन अच्छा कलर जो है वो कैप्चर कर पा रहा है, अगर फ्लावर्स हो गए, ट्रीज़ हो गए, या अगर आप क्लाउड्स को देख रहे हैं। और इसके साथ अगर मैं इसके फ्रंट कैमरा की बात करूं तो यहाँ पे फ्रंट कैमरा में आपको डिफरेंस मिलता है क्योंकि Vivo S1 Pro में आपको फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल का मिल रहा है विद एफ टू पॉइंट ज़ीरो aperture के साथ। इसमें आपको एच डी आर मोड मिल रहा है। Infinix Note 7 का जो कैमरा है वो है 16 मेगापिक्सल का विद एफ टू पॉइंट ज़ीरो aperture के साथ। इसमें भी आपको रेजोल्यूशन सेम दी गई है जो कि Vivo S1 Pro में ten eighty P ten eighty P की रेजोल्यूशन आपको दी गई है। थर्टी एफ पी एस पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं वीडियो की। ओके, बात करते हैं और डिटेल्स की। इसमें आपको मिलता है एक्स्ट्रा फीचर, लाइक इसमें डुअल स्पीकर स्टीरियो साउंड है, तो इसकी स्पीकर क्वालिटी बहुत अच्छी है, ऑडियो इसकी बहुत मज़े की है। लेकिन आपको Vivo S1 Pro में ऐसा कुछ कुछ नहीं मिल रहा, आपको सिंगल स्पीकर ही मिल रहे हैं। लास्ट में बात करते हैं बैटरी की। बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है किसी भी फ़ोन की बैटरी, और इसके साथ आपको सुपर चार्ज भी चाहिए होता है आजकल, क्योंकि जितनी ज़्यादा बड़ी बैटरी दी जाती है उसके हिसाब से आपको फास्ट चार्जिंग ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि जितनी बड़ी बैटरी होगी टाइम ज़्यादा लगेगा चार्ज करने में, तो उसके लिए फास्ट चार्ज होना ज़रूरी है। Vivo S1 Pro में जो आपको बैटरी मिल रही है वो 4500 एम एच की बैटरी मिल रही है विद 18 वोल्ट फास्ट चार्ज। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि बैटरी बड़ी हो, इसके साथ फास्ट चार्ज ज़रूर हो। अगर मैं बात करूँ Infinix Note 7 की बैटरी की, तो इसमें जो आपको बैटरी दी गई है वो है 5000 एम एच की बैटरी। तो यहाँ पर बैटरी में भी डिफरेंस आ गया है, इसकी ज़्यादा बड़ी बैटरी दी गई है, लेकिन आपको इसमें भी 18 वोल्ट फास्ट चार्ज मिल रहा है। तो ये अच्छी चीज़ है क्योंकि 5000 एम एच की बैटरी एक दो घंटे में तो चार्ज नहीं होगी, आपको पूरी रात चार्ज करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास 18 वोल्ट का फास्ट चार्ज मौजूद है मौजूद है तो ईजिली जल्दी ही चार्ज हो जाएगी और ये बैटरी काफ़ी लंबे अरसे तक चलेगी। लंबे अरसे तक मुराद है चार दिन आपकी चल सकती है ये बैटरी।
तो यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की Battery मिल रही है नोट सेवन में। Vivo S one pro में आपको forty five hundred M H की Battery मिल रही है। ये मैं नहीं कह रही कि ये कम है, ये भी अच्छी खासी ज़्यादा है, लेकिन पाँच हज़ार ज़्यादा ही हो गया है, लेकिन फास्ट चार्ज आपको दोनों में मिल रहा है। ओके, अब लास्ट में दोबारा से मैं आपको इन दोनों की प्राइसेस बता देती हूँ। तो infinix note 7 आपको मिलेगा 28,999 में सिक्स जी बी वाला variant and Vivo S one pro की जो प्राइस है वो है 43,999। प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस है। यह है एट जी बी ऑफ रैम वाला वेरिएंट और बाकी भी डिफरेंसेस आपको पता चल गए होंगे इस वीडियो में। अगर आपको कुछ नहीं समझ आया तो पूछ सकते हैं और अपने कमेंट से मुझे आगाह कीजिएगा कि आपको ये Comparison कैसा लगा, इन दोनों डिवाइसेस के बारे में आपका क्या ख्याल है, Gaming परफॉर्मेंस दोनों की कैसी थी, कैमरा परफॉर्मेंस कैसी थी। और इसके साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सॉरी रोज़ा है तो मेरी आवाज़ थोड़ी सी आज उस तरह बहुत ज़्यादा नहीं लाउड हो रही। um, जी मुझे रहेगा आपके कमेंट्स का इंतज़ार। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।